2015 lahore board के mcqs करेंगे अभी हम। पहला mcqs है, कहते हैं n अगर नेगेटिव इंटीजर है तो फिर n का फैक्टोरियल, ठीक है। ये जो है ना, इसका मतलब यही होता है जो इसका मतलब होता है। अब जो फैक्टोरियल होता है ना, वो सिर्फ पॉजिटिव नंबर्स का होता है, तो नेगेटिव नंबर के लिए क्या है, नॉट डिफाइंड। अब ये बाइनोमियल, अ, सीरीज है, अगर पावर नेगेटिव हो या बटे में हो तो वो लेस देन इक्वल टू 1 के लिए वैलिड होता है, ठीक है। आर वन होता है डेल्टा और एस माइनस ए, वन रेडियन बराबर होता है 57.296 के। अगर 2 पाई हो तो वो होता है 360, ठीक है, और अगर हो खाली पाई तो वो होता है 180, ठीक है। रैशनल फ्रैक्शन दो तरह के होते हैं, एक प्रॉपर होता है और दूसरा इम्प्रॉपर। प्रॉपर कौन सा होता है, जैसे 1 over x plus three. Improper क्या है, जिसकी ऊपर पावर बड़ी हो, ठीक है, ऊपर वाली पावर बड़ी हो, उसको कहते हैं improper. Sine two alpha, sine two alpha के तीन फार्मूले होते हैं, two sine alpha, cos alpha और cos square alpha minus sine square alpha, 1 minus two sine square alpha, two cos square alpha minus 1, ठीक है। इसके जो रूट्स हैं वो किसके बराबर हैं, x square plus x minus c equal to zero. तो b square minus four a c से हम चेक करेंगे इसको, बी वन है, फोर ए भी वन है और सी माइनस सिक्स है। वन प्लस ट्वेंटी फोर ये ट्वेंटी फाइव, फाइव का स्क्वायर है। अगर परफेक्ट स्क्वायर हो तो वो रैशनल होते हैं, ठीक है। और ग्रेटर देन ज़ीरो भी हो तो साथ रियल भी होते हैं, ठीक है। तो यहाँ सिर्फ रियल दिया हो गया तो रियल वाले हो जाएंगे। एम्प्टी सेट का जो पावर सेट है वो एम्प्टी नहीं होता, ठीक है, नॉन एम्प्टी होता है। पाकिस्तान और इंडिया एक मैच करते हैं तो या तो विन होता है या लॉस होता है, तो ये सैंपल स्पेस हो गया 2। अब विन होने के चांस कितने हैं, एक, एक बटा दो आ जाएगा। Middle term, middle term formula क्या होता है, इवन के लिए एन बाई टू जमा वन। अब एन सिक्स है बटा दो जमा वन, तो ये फोर आ जाएगा, फोर्थ, ठीक है। फिफ्थ टर्म निकालनी है, तो एन की जगह पाँच रख दें, पाँच जमा पाँच माइनस एक बराबर पाँच जमा एक, तो एक ही पाँच, अब ये फोर आ जाएगा और ये छः। अब ए फोर टर्म उसने दी हुई है, फोर्टीन है बराबर सिक्स, तो ये ट्वेंटी आ जाएगा। इसके बाद डोमेन है, पहला पहला हिस्सा डोमेन होता है A B C. Sum of roots जो होता है वो माइनस बी बटा ए होता है। Inverse of square matrix exist नहीं करता अगर वो सिंगुलर हो तो, यानी अगर डिटर्मिनेंट जीरो आ जाए तो। Cos of inverse minus x pi minus cos of inverse के इक्वल होता है। Sine of inverse, sine of x जो फंक्शन है इसकी जो रेंज है ये चैप्टर इलेवन में इसका टेबल भी दिया गया है, तो ये माइनस वन से लेकर वन तक होती है, ए वाला ऑप्शन, ठीक है। सोल्यूशन अब ये किस क्वाड्रेंट में होगा, टेन जो है ना फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, तो ए वाला ऑप्शन। रैंक ऑफ मैट्रिक्स जितने रोज में यानी सारे जीरो ना हो उतना रैंक होता है, यानी दो रोज ऐसी हैं जिनमें वन वन मौजूद है तो रैंक इसका क्या है टू। ज्योमेट्रिक मीन वन और सिक्सटीन के दरमियान वन मल्टीप्लाई सिक्सटीन तो ये चार प्लस माइनस आ जाएगा। उसके बाद माइनस वन की पावर माइनस योटा की पावर उन्नीस है, पावर ऑड है माइनस माइनस ही रहेगा। इसको अठारह और एक उन्नीस कर लेते हैं, अठारह दो नौ अठारह होता है, ये ऑड हो गया, पावर ऑड हो तो माइनस माइनस ही रहता है, तो ये खाली योटा आ जाएगा, तो बी वाला ऑप्शन सही है, ठीक है जी। उसके बाद इसका सेकंड ग्रुप है, कहता है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जो होता है उसको हम डिवाइड करके यानी प्रॉपर बना सकते हैं, ठीक है। पीरियड थ्री साइन थ्री एक्स का, थ्री साइन थ्री एक्स, अब साइन का पीरियड होता है टू पाई, थ्री साइन ये थ्री बाहर ले जाएं तो x plus two pi by three, तो ये टू पाई बाय थ्री इसका आंसर है। One plus cos x, one plus cos x जो है अगर मैं रखूं कॉस एक्स तो वन उधर जा कर के आ जाएगा माइनस, ठीक है। अब कॉस को उधर ले जाएं, cos of inverse minus one, अब कॉस ऑफ इनवर्स जो है ये पाई पे होता है वन, ठीक है, तो पाई का आ जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। ए का यूनियन लेना है A intersection B, A intersection B में वो वाले आएंगे जो ए और बी दोनों में है, जब ए के साथ यूनियन करेंगे तो ए वाले सारे आ जाएंगे वापस। Fourth roots of unity equal, fourth unity क्या होता है वन माइनस वन आयोटा और माइनस आयोटा, सबको सम करें तो ज़ीरो आ जाता है। ज्योमेट्रिक मीन का फार्मूला क्या आता है, जो भी दिया गया उसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो, टू आयोटा और आठ आयोटा प्लस माइनस, तो माइनस सोलह आयोटा का स्क्वायर, आयोटा स्क्वायर होता है माइनस वन, तो ये होता है सिक्सटीन, तो फोर आ जाएगा जवाब, प्लस माइनस फोर। अब ये इक्वेशन, इक्वेशन ऑफ लाइन है, तो स्ट्रेट लाइन ग्राफ भी इसका क्या होगा, स्ट्रेट लाइन ही होगा। Cos two alpha two cos square alpha minus one, इसके मैंने अभी आपको तीनों चारों फार्मूले लिखवाए थे। अब tan under root pi by three क्या होता है सिक्सटी पे, तो पाई बाई थ्री आ जाएगा आंसर। रेडियस जो आर है वो डेल्टा ओवर एस होता है। एक्सपेंशन वैलिड कब होती है, जब लेस देन वन हो, पावर अगर नेगेटिव में हो ना। अगर ये जीरो के इक्वल है तो एक्स निकालें, इसको इसके साथ करेंगे तो minus one minus three x equal to zero, minus three x equal to one, x equal to minus one by three. पांच कीज कैन बी अरेंज। अब अगर की वाला सवाल हो तो फार्मूला होता है one by two n minus one factorial, one by two n क्या है पाँच माइनस वन फैक्टोरियल, तो ये आ जाएगा चार फैक्टोरियल, तो ये होता है चौबीस बटा दो, तो ये आ जाएगा बारह। ठीक है, मॉडुलस, मॉडुलस निकालने के लिए दोनों का स्क्वायर लिया जाता है, तो नौ जमा सोलह पच्चीस, पच्चीस का होता है पाँच। ठीक है, हार्मोनिक mean जो होता है उसका फार्मूला हमारे पास क्या होता है, पिछले जो पेपर हमने किए थे ये होता है two A B over A plus B. ठीक है, two A B over A plus B. और अरिथमेटिक mean का क्या होता है, ए जमा बी बटा दो। ज्योमेट्रिक mean का क्या होता है, अंडर रूट ए बी। ठीक है, तो इसका क्या आ जाएगा सी वाला। सम ऑफ ऑड कोएफिशिएंट ये होता है टू की पावर एन माइनस वन। ठीक है, और अगर खाली हो sum of coefficients in binomial, odd coefficient ना हो खाली कोएफिशिएंट हो तो वो टू की पावर एन होता है। ओमेगा का कॉम्प्लेक्स रूट ऑफ यूनिटी है तो उसका कॉन्जुगेट क्या होता है, ये देखें ओमेगा क्या होता है minus one plus under root three iota by two. जब कॉन्जुगेट लेंगे तो ये आयोटा वाली अलामत चेंज हो जाएगी बस, तो ये तो ओमेगा स्क्वायर होता है। ठीक है, तो ये ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा इसका ए वाला option. Sine under root three by two कब होता है, सिक्सटी पे होता है। ठीक है, इसका टेबल भी मैंने पिछले वीडियोस में आपको बता दिया हुआ है। स्क्वायर मैट्रिक्स जो है वो हर्मिशन होता है।
अच्छा, इसकी दो कंडीशन होती हैं, एक होता है हर्मिशन और एक होता है नॉन हर्मिशन। हर्मिशन होता है अगर ए कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज बराबर हो ए के, और स्क्यू हर्मिशन होता है अगर ए कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज बराबर हो माइनस ए के, ठीक है। तो यहाँ स्क्यू हर्मिशन के लिए क्या है, माइनस ए के बराबर होना चाहिए। Fair coin is toss, tail head, tail आ सकता है या हेड, तो सैंपल टोटल टू हो गया। अब इसमें हेड की चांस कितने हैं, एक, तो एक बटा दो आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी पूरा हो गया, ठीक है बच्चों।